चलिए दोस्तों, वीडियो नंबर टू में डिस्कस करते हैं, ठीक है। वीडियो नंबर वन और सारे जो वीडियो की प्लेलिस्ट की लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, ठीक है। तो वहाँ पे जो लिंक है उस पर क्लिक करने से आपको जो है एकदम लाइन में जो है सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे भी आपको जो है क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर टू पे आ चुके हैं हम, क्वेश्चन नंबर वन डिस्कस कर दिया है, ठीक है। पहले वो वीडियो देख लेना क्योंकि वहाँ पे प्रोविज़न डिस्कस करिए। देखिए यहाँ पे भी आपको जो है क्वेश्चन में बेसिकली हम देखें सीधे सीधे तो यहाँ पे भी आपको रेसिडेंशियल स्टेटस पूछा है, लेकिन हमें जो है वीडियो नंबर वन में हमने क्या डिस्कस किया था, वीडियो नंबर वन में हमने डिस्कस किया था कि पर्सन की इन्फॉर्मेशन दी जाती है और हमें जो है देखना होता है कि क्या वो रेसिडेंट है या नहीं है। रेसिडेंट है का मतलब कि किस तरीके से आप कैलकुलेट करते थे, हम देखते थे कि प्रीवियस ईयर में 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा स्टे है या नहीं है। अगर नहीं है तो हम दूसरी कंडीशन पे जाते थे कि प्रीवियस ईयर में 60 डेज़ तो होने ही चाहिए और प्रीवियस फोर ईयर का जो टोटल है 365 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा हो तो भी चल जाता है, तो भी वो रेसिडेंट है। इन दो कंडीशन में से जो है किसी भी एक कंडीशन को फॉलो करना था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा मैं अभी प्रोविज़न आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। कौन सी प्रोविज़न है देखिए यहाँ पे अब हमें पढ़ना है कि पर्सन रेसिडेंट है या नहीं है, वो आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। अगर रेसिडेंट है पर्सन, किस तरीके से रेसिडेंट, जो वन एटी टू डेज़ वाला था वो प्रीवियस फोर ईयर का थ्री सिक्सटी फाइव, वो प्रोविज़न, उस प्रोविज़न से आपने कैलकुलेट किया कि पर्सन रेसिडेंट है, कोई दिक्कत नहीं। अब रेसिडेंट है तो उसके बाद आपको दो चीज़ें देखनी होती है, कौन कौन सी, कि ऑर्डिनरी रेसिडेंट है या फिर नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। मैंने क्या कहा यहाँ पे, पहले तो आपको जो है इन्फॉर्मेशन से ये पता लगाना होगा कि क्या वो रेसिडेंट है या नहीं है। रेसिडेंट है मतलब कि आपने कंडीशन देखी कि उसके प्रीवियस ईयर का जो टोटल है डेज़ का वो 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा हो जाता है, या फिर दूसरी कंडीशन जो है वो भी फॉलो हो जाती है, ठीक है। मतलब कि सीधे सीधे आपने कैलकुलेशन की, वो रेसिडेंट निकल के आ गया। तो अब रेसिडेंट निकल के आ चुका है तो फिर आपको ये देखना है कि क्या वो ऑर्डिनरी रेसिडेंट है या नॉट ऑर्डिनरी. अब ये कैसे पता चल जाएगा, ठीक है। आइए उसकी प्रोविज़न जो है आपके सामने है। अब देखिए यहाँ पे बेसिकली आपको ये जो दो कंडीशन है, मतलब कि पहली और दूसरी, ये दो कंडीशन की ज़रूरत अभी पड़ेगी, तीसरी कंडीशन तो जो है बाद में आएगा, ठीक है। क्वेश्चन भी लेंगे उस पर। देखिए पहली दो कंडीशन जो है अगर फुलफिल होती है, पहले तो आपने ये देख लिया कि रेसिडेंट है या नहीं है, ठीक है, 182 डेज वाली कंडीशन, उसके बाद ये आएगा। पहले तो आपको वही देखना पड़ेगा कि क्या वो रेसिडेंट है और नहीं है। रेसिडेंट है, आपने चेक कर लिया कि वो रेसिडेंट है, तो फिर इस कंडीशन पे आना है कि क्या वो ऑर्डिनरी रेसिडेंट है या नॉट ऑर्डिनरी, ठीक है। उसके लिए यहाँ पे कंडीशन दी गई है कि अगर ये जो तीन कंडीशन है, तीसरी भी कंडीशन है, पहली, दूसरी और तीसरी, तो तीनों कंडीशन में से कोई भी कंडीशन जो है फुलफिल होती है तो वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। क्या मैंने क्या मैंने बताया कि नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। अब क्या है कंडीशन, देखिए कंडीशन है कि previous ten year, previous ten year में जो है Nine year, previous ten year में से नाइन ईयर तो जो है वो नॉन रेसिडेंट होना चाहिए, मतलब कि उसका जो स्टे है, ये हमने दो कंडीशन पढ़ी थी ना, उसका स्टे जो है वो 182 डेज से कम होना चाहिए साल में, या फिर ये कंडीशन जो है, ये दोनों कंडीशन फुलफिल ना हो तो हम कहते थे कि वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। तो वही यहाँ पे कहा गया है कि प्रीवियस टेन ईयर में से नाइन ईयर रेसिडेंट नहीं होना चाहिए, मतलब कि ये जो दो कंडीशन थी ये फुलफिल नहीं होनी चाहिए, ऐसा यहाँ पे कहा गया है, ठीक है। तो प्रीवियस टेन ईयर में से नाइन ईयर तो जो है रेसिडेंट नहीं होना चाहिए, नहीं, नहीं है तो फिर वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है। प्रीवियस प्रीसीडिंग रिलेटेड, ठीक है, मतलब कि प्रीवियस ईयर के पिछले जो है दस साल, टेन ईयर आपको देखने हैं। उसके बाद यहाँ पे कहा गया है कि अगर ये फुलफिल आपने कर लिया, देख लिया, ठीक है, लेकिन अगर ये फुलफिल नहीं हो रहा है, मतलब कि प्रीवियस टेन ईयर में से नाइन ईयर जो है वो रेसिडेंट नहीं है, ऐसा नहीं हुआ, मतलब कि रेसिडेंट निकल के आ गया, तो आपको दूसरी कंडीशन देखनी है, और दूसरी कंडीशन ही बेसिकली आपको सब जगह यूज़ में आएगी, ठीक है। फर्स्ट कंडीशन जनरली यूज़ नहीं आती है, ठीक है। सेकंड कंडीशन क्या है? सेकंड कंडीशन है कि प्रीवियस आपको सेवन ईयर देखने हैं, और प्रीवियस सेवन ईयर का जो टोटल आपका इंडिया में स्टे जितना हुआ था उसका जो टोटल डेज है वो सेवन ट्वेंटी नाइन डेज से कम होना चाहिए। सेवन ट्वेंटी नाइन डेज होता है या फिर उससे कम होता है तो वो क्या है, नॉन रेसिडेंट है। मेरी बात समझ रहे हैं आप? मुझे पता है कि आपको अभी समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन उसके लिए हमने क्वेश्चन ले रखा है। क्वेश्चन आप देख सकते हैं, क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है। तो क्वेश्चन हमने लिया है, आपको वहाँ पे ज़्यादा समझ में आएगा, सिर्फ आपको अभी सुनना है और नोट डाउन करना है। तो पहली कंडीशन हमने बताई कि अगर प्रीवियस टेन ईयर में से नाइन ईयर जो है वो नॉन रेसिडेंट है तो सीधे सीधे वो resident but not ordinary resident है। अगर दूसरी कंडीशन क्या बताई, दूसरी कंडीशन बताई कि प्रीवियस सेवन ईयर का जो जितना भी स्टे है उसका टोटल लगाइए, अगर सेवन ट्वेंटी नाइन डेज या फिर उससे कम आ रहा है तो वो नॉन रेसिडेंट है, लेकिन उससे ज़्यादा आ रहा है तो सीधी सी बात है वो रेसिडेंट है, ठीक है, ऑर्डिनरी रेसिडेंट। मैंने क्या बोला कि इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि सेवन ट्वेंटी नाइन डेज या फिर उससे ज़्यादा, और सॉरी उससे कम, सेवन ट्वेंटी नाइन डेज या फिर उससे कम है तो वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। प्रीवियस सेवन ईयर का जो टोटल सेवन ट्वेंटी नाइन डेज या फिर उससे कम है तो वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। लेकिन अगर सेवन ट्वेंटी नाइन डेज से ज़्यादा हो जाता है डेज, प्रीवियस सेवन ईयर का टोटल डेज, तो वो रेसिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, ठीक है। सीधी सी बात है, समझ में आया, ठीक है। आइए तीसरी कंडीशन देखते हैं। तीसरी कंडीशन जो है फॉरेन से रिलेटेड है, फॉरेन सिटीजन जो होते हैं, मतलब कि इंडियन सिटीजन है लेकिन फॉरेन में रहते हैं। अब वीडियो पार्ट वन देखा है तो मैंने यहाँ पे बताया था कि इंडियन ओरिजिन का मतलब क्या होता है। इंडियन ओरिजिन का मतलब होता है कि अभी आप जो है वो आउटसाइड इंडिया स्टे कर रहे हैं, मतलब कि कभी कभार जो है इंडिया में आते हैं, लेकिन आपके जो पेरेंट्स है या फिर ग्रैंड पेरेंट्स है वो अनडिवाइडेड इंडिया में ही बॉर्न हुए थे, मतलब कि आपका जो मेन देश है, ठीक है, वो तो इंडिया है, लेकिन अभी आप इंडिया में नहीं रहते, कभी कभार इंडिया में आते हैं, तो आपका जो वो डेज़ का टोटल है वो 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा हो जाता है। यहाँ पे लिखा है देखिए 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा, लेकिन 180 सॉरी 120 डेज़ है यहाँ पे, सॉरी 120 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा हो जाता है स्टे, ठीक है, इंडिया में प्रीवियस ईयर का, प्रीवियस ईयर का जो स्टे है 120 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा, लेकिन 182 डेज़ से कम होना चाहिए। 120 डेज़ से 182 डेज़ के बीच में अगर आपका स्टे है, और यहाँ पे एक और कंडीशन है, 115 लाख जो रुपीज़ है आपकी डीम्ड इनकम इन इंडिया में जो इनकम है वो आपकी 15 लाख से एक्सीड कर जाती है और आपका स्टे जो है 120 डेज़ से ज़्यादा है, 182 डेज़ से कम है, तो आप नॉन रेसिडेंट है, not sorry not ordinary resident, resident but not ordinary resident है आप, ठीक है। अब ये कंडीशन आपको समझ में नहीं आएगी, वो क्वेश्चन लेंगे तब आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो इसे तो हम यहाँ पे छोड़ देते हैं। यहाँ पे दो कंडीशन आपको सीधी सीधी समझ में आनी चाहिए। कौन कौन सी? प्रीवियस टेन ईयर में जो है नाइन ईयर जो है वो नॉन रेसिडेंट होना चाहिए। अगर नॉन रेसिडेंट है तो क्या कहा जाएगा? Resident but not ordinary resident, ठीक है। फिर दूसरा हमने कंडीशन बताया, पहला नहीं फॉलो हो रहा है तो दूसरा देखिए, दूसरा क्या है, प्रीवियस सेवन ईयर का जो टोटल है वो सेवन ट्वेंटी नाइन डेज से कम होना चाहिए। सेवन ट्वेंटी नाइन डेज है तो भी कोई दिक्कत नहीं, उससे कम है तो वो ऑर्डिनरी रेसिडेंट मतलब कि नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिए, आपके सामने क्वेश्चन है यहाँ पे कि किसी का नाम है और जो यहाँ पे कहा गया है कि वो ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर है, कभी कभार जो है इंडिया में विजिट करते हैं। कहा गया है कि हंड्रेड डेज जो है एवरी ईयर, वे एवरी ईयर जो है हंड्रेड डेज के लिए इंडिया में आते हैं, ठीक है। और ये प्रीवियस टेन ईयर से ऐसा जो है उनका रेगुलर हो रहा है, मतलब कि प्रीवियस टेन ईयर में जो है हर साल हंड्रेड डेज़ के लिए तो इंडिया में स्टे करते ही है, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर ये इन्फॉर्मेशन है, मतलब कि हर साल अगर हंड्रेड हंड्रेड डेज़ वो स्टे कर रहे हैं तो उनका रेसिडेंशियल स्टेटस क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले तो हमें ये चेक करना होता है, पहले तो हमें यही चेक करना होता है कि रेसिडेंट है या नहीं है, नॉन रेसिडेंट और ऑर्डिनरी रेसिडेंट, ठीक है। पहले तो रेसिडेंट है या नहीं है ये चेक करेंगे, फिर उसके बाद अगर रेसिडेंट है तो फिर हम देखेंगे कि ऑर्डिनरी है या नॉट ऑर्डिनरी, ठीक है। सबसे पहले तो चेक करते हैं चलिए कि ये रेसिडेंट है या नहीं है। तो क्या कंडीशन बताई थी हमने पहले वीडियो में देखी थी कि प्रीवियस ईयर में जो है 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए। अगर ये कंडीशन फॉलो नहीं हो रही है तो प्रीवियस फोर ईयर का जो टोटल है वो 365 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन प्रीवियस ईयर में जो है 60 डेज़ उससे ज़्यादा स्टे होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देखूँ तो प्रीवियस ईयर का जो टोटल, प्रीवियस ईयर में 100 डेज स्टे किया था, यहाँ पे कहा गया है कि हर साल जो है वो हंड्रेड डेज स्टे कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से सीधी सी बात है, देखिए प्रीवियस ईयर में हंड्रेड डेज होगा, उससे प्रीवियस ईयर में हंड्रेड डेज होगा, उससे प्रीवियस ईयर में हंड्रेड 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 डेज वो जो है स्टे कर रहे हैं इंडिया में। तो हमारी जो पहली कंडीशन थी, पहली कंडीशन थी कि 182 डेज प्रीवियस ईयर में होना चाहिए, वो यहाँ पे फॉलो नहीं हो रही। तो हमें दूसरी कंडीशन पे जाना है। दूसरी कंडीशन में क्या थी कि प्रीवियस ईयर में 60 डेज तो होना ही चाहिए स्टे, और चार साल का जो टोटल है वो 365 डेज से ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो प्रीवियस ईयर में तो थ्री सिक्सटी डेज से ज़्यादा ही है, ओके कोई दिक्कत नहीं। और प्रीवियस जो फोर ईयर का जो टोटल है वो थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए, तो वो भी फॉलो हो रहा है क्योंकि फोर हंड्रेड टोटल आ रहा है। तो सीधी सी बात है कि ये जिनकी बात करी गई है यहाँ पे कौन है, ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर है, वो तो भैया रेसिडेंट है। फर्स्ट क्वेश्चन का मतलब तो हमें पता चल गया कि वो रेसिडेंट है, लेकिन अब हमें पता चल लगाना होगा कि वो रेसिडेंट है तो क्या वो ऑर्डिनरी रेसिडेंट है या नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, ये तो पता चल गया, हमने यहाँ पे निकाल लिया आंसर। लेकिन अब क्या लगाना है पता, अब हमें पता लगाना है कि वो रेसिडेंट है बट ऑर्डिनरी है या नॉट ऑर्डिनरी है, ठीक है। तो वो कैसे पता चल जाएगा, हमने यहाँ पे कंडीशंस आपको बताई थी कि आपको कंडीशन देखनी है कि क्या प्रीवियस टेन ईयर में से नाइन ईयर वो नॉन रेसिडेंट रहे थे, अगर रहे थे तो फिर वो तो भैया नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, ठीक है। प्रीवियस टेन ईयर में से नाइन ईयर जो है वो नॉन रेसिडेंट रहने होने चाहिए। ये कंडीशन फुलफिल नहीं हो सकती क्योंकि वो जो है रेसिडेंट है एग्जैक्टली, ठीक है। ये तो रेसिडेंट है इसलिए ये कंडीशन तो फुलफिल हो नहीं सकती। तो अब सेकंड कंडीशन पे जाएंगे। सेकंड कंडीशन क्या थी कि प्रीवियस जो सेवन ईयर का जो टोटल है उनका जो इंडिया में स्टे है उसका जो टोटल है वो seven seven twenty nine days या फिर उससे कम हो रहा है तो वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। यहाँ पे लिखा है नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट, ठीक है। अगर सेवन ट्वेंटी नाइन डेज या फिर उससे कम हो रहा है तो वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, उससे ज़्यादा है तो ऑर्डिनरी रेसिडेंट। आइए कैलकुलेट करते हैं। क्वेश्चन में आपको कहा गया है कि हर साल जो है हंड्रेड हंड्रेड डेज़ का उनका स्टे होता है, तो सेवन डेज़, ठीक है, सेवन सेवन ईयर के लिए देखिए तो आपके सामने मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि प्रीवियस सेवन ईयर जो है वो हंड्रेड हंड्रेड डेज़ जो है वो स्टे हुए थे इंडिया में, ठीक है। तो इसका टोटल कितना आ रहा है, सेवन हंड्रेड। और हमारी कंडीशन क्या थी, हमारी कंडीशन थी कि प्रीवियस जो सेवन ईयर उसमें जो है इंडिया में जो स्टे है वो सेवन ट्वेंटी नाइन डेज़ या फिर उससे कम है तो वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट. और सीधी सीधी बात है कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि सेवन ट्वेंटी नाइन डेज़ से कम है, सेवन ट्वेंटी नाइन डेज़ से कम है मतलब कि इन्हें आप क्या कहेंगे, रेसिडेंट तो है, हमने वो तो कैलकुलेट कर दिया कि रेसिडेंट तो है, लेकिन वो रेसिडेंट बट आप लिखेंगे नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट. क्या लिखेंगे, नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट.
इसका स्टेटस क्या हुआ, ये जो ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर है, फर्स्ट आपको क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये जो ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर का जो स्टेटस है वो है resident but not ordinary resident. यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कैलकुलेशन की गई है 400 डेज हमने जो पहले किया था कि रेसिडेंट का स्टेटस हमने निकाला था, तो यहाँ पे देखिए उन्होंने बताया कि रेसिडेंट है। फिर उसके बाद जो है वो सेकंड कंडीशन फॉलो की उन्होंने, चेक की, यहाँ पे सेवन डेज़ का टोटल लगाया, सेवन हंड्रेड डेज़ आया, और यहाँ पे बोला है कि सेवन ट्वेंटी नाइन डेज़ से कम आया है, तो यहाँ पे कहा गया है कि वो resident but not ordinary resident है। ठीक है, वही बात हमने यहाँ पे बताई। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कहूँ, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है, क्वेश्चन तो हमने सॉल्व कर दिया। अब क्वेश्चन में अगर मैं कहूँ कि मान लीजिए किसी भी तरीके से जो है यहाँ पे 800 डेज़ आ जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ एज्यूम करना है, ठीक है, एज्यूम करना है कि टोटल अगर 800 डेज़ आ जाए तो फिर क्या इसका स्टेटस होगा। देखिए रेसिडेंट तो हमने पहले ही पता लगा दिया कि वो रेसिडेंट तो है, ठीक है, रेसिडेंट तो है, लेकिन 729 हमारी कंडीशन क्या थी, 729 डेज़ या फिर उससे कम होना चाहिए, तो फिर वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है, उससे ज़्यादा है तो वो ऑर्डिनरी रेसिडेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है 800 डेज़ है, मतलब कि 729 डेज़ से ज़्यादा है, 729 डेज़ से ज़्यादा है तो ऑब्वियसली वो ऑर्डिनरी रेसिडेंट। तो आप यहाँ पे स्टेटस क्या लिखेंगे, रेसिडेंट एंड रेसिडेंट एंड आप लिखेंगे resident and ordinary, ordinary resident, ठीक है, आप लिखेंगे resident and ordinary resident status उनका आएगा, ठीक है। ये तो सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने के लिए एग्जांपल लिया था, ठीक है। अब देखिए, अब सेकंड क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे हैं यहाँ पे। क्वेश्चन में देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो हमने कंप्लीट किया, ठीक है, ये क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर दिया, इसका आंसर आया कि resident but not ordinary resident है। लेकिन सेकंड क्वेश्चन क्या पूछा कि क्या आपका आंसर चेंज होता कि अगर जो श्रीनाथ है, कुछ नाम दिया गया है, वो इंडियन सिटीज़न है और जो है ऑस्ट्रेलिया में रह रहे हैं और ऑस्ट्रेलिया के लिए ही खेल रहे हैं, मतलब कि ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम में ही वे खेल रहे हैं और ऑस्ट्रेलिया में ही वो स्टे कर रहे हैं, बस नाम जो है श्रीनाथ है और इंडियन सिटीज़न है, बाकी ऑस्ट्रेलिया में ही रह रहे हैं, तो क्या ये जो है रेसिडेंट हो सकते हैं? आपको पूछा गया है कि क्या आपका आंसर चेंज होगा। तो देखिए हमने यहाँ पे कंडीशन पढ़ी थी, कंडीशन पढ़ी थी कि हमने जो है फॉरेन, जो आपको बता दूँ कि यहाँ पे हमने कंडीशन क्या पढ़ी थी, थर्ड कंडीशन की बात कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे 120 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा और 182 डेज़ से कम होना चाहिए, तो वो क्या होगा, वो फॉरेन, फॉरेन की बात कर रहा हूँ, फॉरेन जो पर्सन है मतलब कि फॉरेन में रहते हैं, इंडिया आउटसाइड इंडिया में स्टे कर रहे हैं, तो उसके लिए कंडीशन थी। लेकिन हमें तो यहाँ पे क्वेश्चन में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं, सिर्फ हमें ये बताया गया है कि जो श्रीनाथ है वो आउटसाइड इंडिया स्टे कर रहे हैं, आउटसाइड इंडिया जो क्रिकेट टीम में उनका जो रिप्रेजेंटेशन है, तो क्या वो जो है इंडियन सिटीज़न है? तो सीधी सी बात है नहीं है, क्योंकि इंडिया में तो वो विजिट कर ही नहीं रहे, और इंडिया में विजिट कर भी रहे होते तो हमें वो 120 डेज़ वाली कंडीशन देखनी पड़ती, लेकिन वो हमें कुछ भी नहीं दिया गया, तो सीधी सी बात है वो नॉन रेसिडेंट है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे लिखा गया है, देखिए मिस्टर श्रीनाथ जो है वो इंडियन सिटीज़न आपको बताया गया है कि वो इंडियन सिटीज़न है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में ही अभी स्टे कर रहे हैं, तो सीधी सी बात है वो ट्रीटेड एज नॉन रेसिडेंट हो गए। ठीक है, बहुत ही सिंपल सी बात है, नॉन रेसिडेंट है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि अगर श्रीनाथ विजिट करते 120 डेज़ के लिए, ठीक है, यहाँ पे 100 डेज़ दिया गया था ना, अगर 100 डेज़ के निकाल दे और 120 डेज़ यहाँ पे ऐड कर दे, यहाँ पे क्वेश्चन में कहा गया कि जो श्रीनाथ है वो 120 डेज़ के लिए अगर एवरी ईयर जो है इंडिया में विजिट करते तो क्या आपका आंसर चेंज होता? तो हम कहते कि हाँ, तो चेंज हो सकता है। अब कैसे हो सकता है? देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि अगर पर्सन जो है वो फॉरेन आउटसाइड इंडिया में है, ठीक है, और इंडिया का ओरिजिन है, इंडियन सिटीजन है, यहाँ पे मैंने बताया था, तो उसके लिए क्या ट्रीटमेंट है? सबसे पहले तो मैंने आपको बताया था कि जो इंडियन इनकम है, इंडिया के लिए इनकम जो है वो 15 लाख रुपीज़ से ज़्यादा होनी चाहिए। जबकि यहाँ पे क्वेश्चन में हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी है कि उनकी जो इनकम है वो 15 लाख से एक्सीड कर रही है या नहीं कर रही। अगर 15 लाख से एक्सीड कर गई तो फिर वो इंडिया के लिए रेसिडेंट है। अगर 15 लाख से एक्सीड नहीं करती है तो वो नॉन रेसिडेंट है। ठीक है, पहली कंडीशन हमने रेसिडेंट और नॉन रेसिडेंट के बारे में पढ़ ली। अब 15 लाख से अगर एक्सीड कर जाती है तो सीधी सी बात वो रेसिडेंट है। तो फिर रेसिडेंट है तो हमें ये भी चेक करना पड़ेगा कि वो ऑर्डिनरी है या नॉट ऑर्डिनरी. तो ऑर्डिनरी और नॉट ऑर्डिनरी के लिए भी हमने यहाँ पे पढ़ा था, क्या था, देखिए 122 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए और 182, सॉरी 120 डेज़ से ज़्यादा और 182 डेज़ से कम। तो यहाँ पे तो सीधे क्वेश्चन में बता रखा है कि जो 180, 122 डेज़ वो स्टे कर रहे हैं। तो सीधी सी बात है ये कंडीशन फॉलो हो रही है और ये कंडीशन फॉलो हो रही है तो फिर वो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे हम आंसर में क्या लिखेंगे, आंसर में लिखेंगे कि अगर 15 लाख से इनकम इनकी बढ़ती है इंडिया के लिए और 120 डेज़ तो हमें क्वेश्चन में दे रखा है, ठीक है, तो 15 लाख वाली जो उनकी इनकम हमें यहाँ पे नहीं दे रखी है, इसलिए हमें जो है दोनों कंडीशन लिखनी पड़ेगी। मतलब कि 15 लाख से हम, हम ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि जो इनकम है वो 15 लाख से बढ़ चुकी है और 120 डेज जो है उनका स्टे है, मतलब कि वो रेसिडेंट है एंड नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है। ठीक है, resident but not ordinary resident है। और दूसरी कंडीशन लिखेंगे कि अगर 15 लाख से उनकी इनकम नहीं बढ़ रही है, ठीक है, तो, तो सीधी सी बात है वो नॉट रेसिडेंट है, आगे कुछ करना नहीं है। देखिए सॉल्यूशन में भी वही बात करी गई है कि यहाँ पे एज्यूम किया गया है कि 15 लाख रुपीज़ से उनकी इनकम एक्सीड कर जाती है और 120 डेज जो है वो क्वेश्चन में ही बता रखा है, तो सीधी सी बात है वो रेसिडेंट है but not ordinary resident, treated as resident but not ordinary resident in India. लेकिन दूसरी एक्सपेक्टेशन भी है कि अगर उनकी जो इनकम है वो 15 लाख से फिफ्टीन लाख से जो है इंक्रीज नहीं हो रही, यहाँ पे लिखा गया है कि not exceed fifteen lakh rupees. अगर फिफ्टीन लाख से एक्सीड ही नहीं हो रही है तो सीधी सी बात है वो नॉन रेसिडेंट है। ठीक है, क्लियर। ये क्वेश्चन यहाँ पे ख़त्म होता है। इस क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ आपको ये पढ़ाना था कि रेसिडेंट अगर पर्सन है तो उसके बाद उसे आपको जो है चेक करना पड़ेगा कि क्या वो ऑर्डिनरी है या नॉट ऑर्डिनरी है। ठीक है, पहले क्वेश्चन में तो हमने सिर्फ और सिर्फ ये देखा था कि किस तरीके से हम चेक कर सकते हैं कि रेसिडेंट है या नहीं है, और सेकंड क्वेश्चन में हमने पता लगाया कि रेसिडेंट है तो फिर उसके बाद भी दो पार्ट है, ऑर्डिनरी एंड नॉट ऑर्डिनरी. ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाके आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। ठीक है।